एंड uh, कल की क्लास में आपसे हमारी बात हुई थी कि uh, जैसा कि आप टेंस पढ़ के नॉर्मली कंफ्यूज नॉर्मली जो मैं देखा हूँ स्टूडेंट्स को अपने क्लास में भी और टेंस वगैरह पढ़ के बड़ी कंफ्यूज होते हैं कि कोई भी हिंदी को अंग्रेजी कैसे ट्रांसलेट करे ठीक है। तो मैंने इसको एक अलग डिज़ाइन दिया है और यकीन मानिए मैं अपने क्लास में पिछले ग्यारह साल से पढ़ा रहा हूँ एंड बेहतरीन काम कर रहा है। सारे लोग जो भी आए हैं बेहतरीन बात करते हैं, सीख जाते हैं। तो मैं जो ग्रामर का उलझन है specially present past and future उसको मैंने साइड किया। तो मैंने कल के क्लास में आपको बताया था कि हिंदी का कोई भी सेंटेंस हो, आप इसे अगर अंग्रेजी में ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो सिर्फ एक फार्मूला है। वो कल की क्लास में मैंने बताया फार्मूला क्या है, सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट। अगर आपका कल का वीडियो मिस कर गया हो तो आप देखेंगे आ, हमारे वीडियो के यूट्यूब पे लिखा होगा टेंस एंड उसके बाद वीडियो वन। तो कल के वीडियो आप यूट्यूब से देख सकते हैं कि सब्जेक्ट वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट ये क्या है और कैसे काम करता है। फाइनली कल के वीडियो में ये हम समझे थे कि जो एक फॉर्मूला है सब्जेक्ट वर्ब प्लस ऑब्जेक्ट, ये किसी भी हिंदी को अंग्रेजी में ट्रांसलेट कर सकता है। तो जब मैंने उसको एक्सप्लेन किया था तो बात ये रुका वहां पे कि भाई ठीक है सब्जेक्ट बदलता है, समझिए सब्जेक्ट नहीं बदलता, ऑब्जेक्ट नहीं बदलता, लेकिन वर्ब बदलता है। तो ये जो तीन वर्ड का फॉर्मूला है सब्जेक्ट वर्ब एंड ऑब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट में एंड ऑब्जेक्ट में चेंज नहीं होता है, सिर्फ वर्ब में चेंज होता है, जो मैंने कल के वीडियो में दिखाया हूं। तो बात ये आ रहा है अगर वाकई में वर्ब में चेंज है और हर हिंदी का सेंटेंस सिर्फ यही एक फॉर्मूले से बन सकता है, subject verb and object, and subject object में चेंज है नहीं, तो सिर्फ अगर वर्ब के चेंज है और इस वर्ब को चेंज को हम समझ जाते हैं कि वर्ब के टोटल कितने फॉर्म है, किस फॉर्म को कहां लगाते हैं एंड वर्ब के कौन सा फॉर्म के साथ कौन सा हेल्पिंग वर्ब आता है, तो यकीन मानिए लाइफ बहुत आसान हो जाएगा। कोई भी हिंदी का सेंटेंस हो आप इसे अंग्रेजी में बना सकते हैं। तो इससे पहले कि मैं वर्ब पे जाऊं और बी वन से लेके बी फाइव एक एक वर्ड को डिटेल में समझाऊं कि किसको कहां लगाएंगे, किसका क्या हेल्पिंग वर्ब है, हम थोड़ा सा आपको वर्ब के डिटेल में लेके चलते हैं। अपने स्लाइड पे मैं आपको समझाता हूं कि वर्ब क्या हो रहा है ना, कि मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप नहीं जान रहे, लेकिन कई लोग कई बार ऐसा होता है ना कि वर्ब तो जान रहे हैं कि ठीक है वर्ब एक ऐसा वर्ड है जो किसी काम के होने की जानकारी देता है, लेकिन उनको ये नहीं पता होता है स्पेशली कि अगर सेंटेंस में वर्ब है और पांच फॉर्म होते हैं तो उनको ये नहीं पता होता है कि ठीक है वर्ब के पांच फॉर्म है तो भी टू क्या होगा, बी थ्री क्या होगा, बी फोर क्या होगा एंड बी फाइव क्या होगा। मैं थोड़ा सा आपको वर्ब पे ये बताने वाला हूँ कि वर्ब जो है स्पेशली वो आ, अगर इसके वर्ब के फॉर्म्स की बात करूँ तो वर्ब के पांच फॉर्म्स होते हैं, बी वन से स्टार्ट होकर बी फाइव तक। तो कौन सा फॉर्म कैसे बनता है मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताता हूँ। मैं अपने स्लाइड पे आप यहाँ देखेंगे स्पेशली तो आप बराबर देख पाएंगे कि वर्ब क्योंकि क्या है हम आपको समझा चुके हैं।
मैं अगर आपको लेके चलता हूँ।
फिलहाल अगर मैं बात करूं कि वर्ब के फॉर्म्स की बात करेंगे, क्योंकि वर्ब के ये पांच ही फॉर्म है, हजारों लाखों हिंदी का सेंटेंस जितना भी आ जाए ये पांच फॉर्म ही सेंटेंस को बनाएगा। एक भी फॉर्म सेंटेंस को बनाने के लिए दूसरा नहीं आएगा। एक फॉर्म है इसके अलावा टू प्लस we one, लेकिन वो टाइम नहीं बता पाता और टेंस के दायरे में वो नहीं आता है। तो जब आप वर्ब के फॉर्म की बात करेंगे, पेन है ना, ठीक है, जब मैं वर्ब के फॉर्म, फॉर्म की बात करें तो लिखिए, देखेंगे आप ऊपर के वर्ब, ठीक है, तो वर्ब देखेंगे कि ये वर्ब है, और अगर मैं टाइप्स की बात करूं तो there are five forms of a verb, मतलब के वर्ब चाहे कोई भी हो, इसके पांच फॉर्म होते हैं। एंड अब उस फॉर्म के हिसाब से आप देखेंगे तो V one, V two, V three, V four and V five. Verb के यही पांच फॉर्म हजारों लाखों हिंदी के सेंटेंस को बना सकता है। यकीन मानिए अगर आप इसे ढंग से समझ जाते हैं, आपकी हिंदी को अंग्रेजी बनाना बहुत ही आसान हो जाएगा। मेरा प्रैक्टिस का जो वीडियो है वो अलग वीडियो होगा, जब हम ग्रामर की बात करेंगे तो कोशिश करेंगे हिंदी में ही बात करें, तो कि हिंदी के रिलेशन को दिखाना पड़ेगा मुझे अंग्रेजी के साथ। तो वर्ब के पांच फॉर्म है, मैंने एक वर्ड का एग्जाम्पल दिया है P L A Y, play का मतलब खेलना। अगर आप we to में देखेंगे तो ईडी लग गया है, राइट, we to में ईडी लग गया है। अगर आप we three देखेंगे तो ईडी लग गया है, we four देखेंगे तो I N G लगा है, एंड we five देखेंगे तो एस और ई एस देखेंगे। मतलब वर्ब का we one दिया होता है, बाकी जो है V two, V three, V four and V five इसे बनाया जाता है। आप देखेंगे वर्ब के we to में ईडी लगा है, तो अगर सारे वर्ब ऐसे ही होते जो we one दिया गया है और we to में एडी लग जाता, we three में एडी लग जाता, we four में I N G लगता, we four में एस और एस लगता, तो आपकी लाइफ और आसान होती और आप आसानी से बना लेते। लेकिन ओरिजिनली ऐसा नहीं है। जब मैं इस तरफ की अगर बात करूं तो हाँ, वर्ब चाहे जो भी होगा, नॉर्मली I N G लगाएंगे, we four बनाएंगे और एस या ई एस, एस है राइट मीन्स, ठीक है, तो ये एस लगता है, एस लगता है या ई एस लगता है। तो एस नॉर्मली वर्ब के, नॉर्मल कोई भी वर्ब होगा तो उसके आखिर में एस लगाते हैं, लेकिन ऐसा वर्ब जिसके आखिर में ओ होगा या सी एच होता है तो हम ई एस लगाते हैं। तो ऐसे सारे वर्ब नहीं होते हैं। तो इस हिसाब से हम वर्ब को डिफाइन करने जा रहे हैं इसके फॉर्मेशन के हिसाब से, वर्ब के बनावट के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो ये दो तरह के होते हैं। वर्ब के जो टाइप्स है ना, टाइप्स ऑफ वर्ब फॉर्मेशन के हिसाब से, फॉर्मेशन फॉर्मेशन के हिसाब से अगर मैं बात करूँ तो वर्ब के दो टाइप्स होते हैं। There are two types of verb as per its formation. बनावट के हिसाब से वर्ब के दो स्पेशल टाइप्स होते हैं। एक को बोलते हैं रेगुलर वर्ब, दूसरे को बोलते हैं इर्रेगुलर। रेगुलर नाम से ही लगता है ये डिसिप्लिन है, मतलब इसके आखिरी में ईडी लगा दो वीटी बनेगा, इसके आखिरी में ईडी लगा दो we three बनेगा। I N G और एस और एस ये सब केस में होगा, चाहे वो रेगुलर हो चाहे वो इर्रेगुलर हो। तो वर्ब की जो बनावट है इसके हिसाब से एक रेगुलर फॉर्म है, दूसरा इर्रेगुलर है। रेगुलर नाम से ही लगता है, रेगुलर का मतलब जो डिसिप्लिन है, जो अपनी बात मानता है, मतलब ईडी की बात मानता है। मैं इर्रेगुलर की बात करूं तो इर्रेगुलर वो वर्ब है जो ईडी की बात नहीं मानता है। मैं आपको आगे लेके चलता हूं स्पेशली। आप देखिए, देख सकते हैं आप रेगुलर वर्ब की अगर हम बात करें, ऊपर लिखा हुआ रेगुलर वर्ब, अगर आप रेगुलर वर्ब की बात करेंगे तो आप देख पाएंगे all the verbs in which adding ed in the last V2 and V3 can be made. Regular वो सारे वर्ब है जिसके आखिर में हम ed लगाएंगे, जिसके आखिर में हम हम्म, वो सारे वर्ब जिसके आखिर में ed लगाएंगे तो V2 बनेगा एंड फिर ed लगाएंगे तो V2 और V3 दोनों बनेगा। तो ऐसे वर्ब का एग्जांपल आप देख पाएंगे। यहाँ पे मैंने एक वर्ड प्ले लिखा, ईडी लगाओ V2 बन गया, फिर ईडी लगाया V3 बन गया। दूसरा वर्ड है वॉक, ईडी लगाइए V2 बना और ईडी लगाएंगे V3 बन गया। तीसरा वर्ड है टॉक, बात करना, ईडी लगाएंगे V2 और ईडी लगाएंगे तो V3। तो इस तरफ का जो है, चाहे रेगुलर हो या इरेगुलर हो, आईएनजी लगता है, एस और एस लगता है, ये क्लियर हो गया। बाकी जो तीन फॉर्म है, तो ये फॉर्म जो है आपको V1 ये आपके पास दिया होगा, ये दोनों बनाना है। तो रेगुलर वर्ब जो है, ये जो ये जो रेगुलर वर्ब है जिसे आप एक बार देख लेंगे, वर्ब के V1 को याद कर लेंगे तो बाकी V2 V3 बनाने याद करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर मैं इरेगुलर की बात करूं तो ये ऐसा नहीं है, ये कंप्लीटली अलग तरह से होते हैं जिसे आपको ध्यान देना चाहिए। ठीक है, मैं आपको जस्ट बताता हूं, राइट। अगले फॉर्म को हम लोग देखते हैं। देखिए, आ, जब हम इरेगुलर वर्ब की बात करेंगे तो all the verbs in which adding ed V2 and V3 can not be made, वे सारे वर्ब जिसके आखिरी में ed लगा के V2 और V3 नहीं बना सकते हैं, उस सारे वर्ब को हम लोग बोलते हैं इरेगुलर वर्ब। ठीक है।
वो सारे वर्ब को बोलते हैं इरेगुलर वर्ब, ठीक है। तो अब इरेगुलर वर्ब जो है वो नॉर्मली तीन प्रकार का होता है। पहले को बोलते हैं हम लोग टाइप वन, ठीक है। पहले वर्ब को बोलते हैं टाइप वन। टाइप वन में तीनों फॉर्म एक होगा। टाइप वन में V one cut, V two भी कट एंड we three cut. तो वो सारे वर्ब जिसके तीनों फॉर्म एक में होंगे वो ये कट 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 एक लिस्ट में आपको मिलेगा। मैं अगले एक वीडियो में आपको लिस्ट भी प्रोवाइड कर दूंगा यूट्यूब पे ही, जहां से आप देख पाएंगे, वरना आप किसी भी बुक में देखेंगे ये सब आपको मिल जाएगा। जब मैं अगर दूसरी फॉर्म की बात करूं तो दूसरा फॉर्म है type two, type two, type type two. Type two का वो फॉर्म, टाइप टू जो वर्ब है इसके कोई भी दो फॉर्म, कोई मतलब सिर्फ या तो we, we to और we three की बात कर रहे हैं, we four we five को हमने साइड कर दिया, ठीक है। तो इसके कोई भी दो फॉर्म, आप एक बी टू देखेंगे, ब्रिंग, ब्रिंग मतलब लाना, इसका we to होता है ब्राउट एंड इसका we three भी होता है ब्राउट।
एक जैसा हो, जैसे
अगर मैं टाइप थ्री की बात करूं तो टाइप थ्री का मतलब होता है जिसके तीनों फॉर्म डिफरेंट हो गए, जैसे गो, इसका we to हो गया when and we three हो गया गॉन। अब आप समझिए फॉर्मेशन के हिसाब से वर्ब दो होते हैं, एक रेगुलर होता है, दूसरा इरेगुलर होता है। रेगुलर में वो वर्ब आएगा जो स्पेशली ईडी लगा के we to we three बन जाएगा। इरेगुलर जो है वो तीन प्रकार का है, एक है टाइप वन, दूसरा है टाइप टू, तीसरा है टाइप थ्री। टाइप वन तीनों एक जैसा होगा, टाइप टू में दो को एक जैसा होगा और टाइप थ्री में तीनों अलग होगा, राइट। इस तरह से नॉर्मली वर्ब की फॉर्मेशन की बात कर रहे थे, ये वर्ब है। तो वर्ब के पांच फॉर्म है, V one, V two, V three, V four and V five.